हेलो फ्रेंड्स मेरा ना मेरा ओल और आप देख रहे हैं मॉब्ट्रिक्स तो दोस्तों आजकल मुबाइल फॉन हरको यूज करता है और जो मुबाइल फॉन यूज करता है उतरहता कि मैसेजिंग एप्स भी यूज करता है जैसे कि फेजबू, वर्टसप, इंस्ट्रग्राम या फिर आपका इमेल्स होगेरा तो दोस्तों इससे हम अपने दोस्तों से बात कर पाते हैं उनसे चैट कर पाते हैं और जो हम आपको चैट करना रहता है तो आज इस वीडियों में आपको बताने वाला हो कि कैसे आप अपनी टाइपिंग स्किल को बढ़ा सकते हैं कैसे फिर स्टार्ट करते हैं तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी वाली वटन को भी दबा दीजिए ताकि जब मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूं तो आपको उसकी नट्फिकेशन जल्दी से मिल जाए त जोस्तो सबसे पहले हमको टाइपिंग करने के लिए अच्छे से कीबॉर्ड अप्लीकेशन देखनें को मिल जाती है बट मैं आपको प्रिफार करूंगा जी बोड अप्लीकेशन ये गूगल का कीबॉड अप्लीकेशन जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं मोबाइल फोन में इसमें आपको काफी अलग अलग टाइब की gesture समिल जाते हैं। और circuit settings मिल जाते हैं। जिससे की आप अपनी typing speed को काफी हतक fast कर सकते हैं। मतलब इन सारी सुध्याओं का फायदा लेकिं आप अपनी typing speed को काफी हतक fast कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कुछ ऐसे ट्रेक्स जिससे कि आप में टाइपिंग स्पीड को फास्ट कर सकते हैं तो सबसे पहले दोस्तों कई लोगों का मोबाइल बहुत छोटा होता है जिससे कि उनको बहुत कम स्पेस मिलता है टाइपिंग करने के लिए किसी दो अल्फाफेट के बीच में बहुत कम स्पेस मिलता है या फिर किसी इतनी लोगों की उगलिय THE काफी मोड़ी होती जिस्से की two typing करना चाहते हैं कोई सेंग्य दबा देको कोई दूसरोरे लिडर पर पाड़ करते हैं फिर तो इससे आपई जय जाते हैं तो इस से आप क्या कर सकते हैं आप ऒफो सेट्निंग का function मिलेगा अगर आपक को खीच के मतलब सेट कर सकते हैं सेटिंग आपको मिल जाएगी तो यह सेटिंग में चले जाएए फिर उसके बाद आप प्रिफरेंस में चले जाएए फिर इदा देखिए इधर नीचे की साइड आपको देखिए कीवोड हाइट का ऑप्शन मिलता है इधर से आप इसको टॉ पावलम नहीं हो रही है और तो दूसरी चीज दोस्तों कि मैंने अकसर देखा है कि लोगंत ताइपं करते आप करते हैं कोछ वी चीजे आप लिखते हैं तो हमको कभी कई बार अईसा नंबर यहां होती है कि 1234 192 एकल तो यह तो मुझे इदर 1000 एकल्ण मुझे पहले इसको स्विच करना पड़ेगा है कोई भी वर्ड मतलब कोई भी नंबर इदर से फिर ऐसे लिखूंगा टाइप करूंगा तो इसमें थोड़ा हमारा टाइम चले जाता है वर्ट इसको भी आप चाहे तो बहुत ही फास्टली काम कर सकते हैं इसके लिए भी आपको करना क्या होगा इ जिससे कि मुझे इसमें अगर कुछ भी लिखना है तो इदर मैं देखोंगा कि लिए अगर मैं किसर कुछ भी लिखता हूं कोई भी एक्सवाइज जेड अगर कुछ भी चीज लिखता हूं तो इदर मुझे नंबर दबाने के लिए मुझे इसको स्विच नहीं करना पड़ मैं directly इदरी से numbers को प्रेस कर पा रहा हूं और जिससे के मेरी typing speed भी बढ़ रही है मुझे बार-बार convert नहीं होना पा रहा है मतलब keyword को अपने pattern change नहीं करना पड़ रहा है example के तोर पर आप देख लिए जैसे कि मुझे राहूल लिखना है तो अभी मैं यह राहूल हो गया मतलब कई बार नाम जो रहते हैं कहीं जगों के नाम रहते हैं तो इसको हम capital letter में लिखते हैं पहला वर्ड तो आप इसको इसको इदर से डिरेक्टली इसको प्रेस करके जिस भी वर्ड पर ले जाना है उसको ले जाईए वस हो गया काम और इसे साथ अगर कुछ आपको symbols वगर आइड करना है तो आपको डिरेक्टली इदर से पकड़िए इसको इदर से देखिए इदर से आपको इससे डॉट वड़ी बटन दबाएए जो भी यूज्टी हो जाएंगी तो आपकी typing speed काफी है तक increase हो जाएगी और इसके साथ अगर आपने कुछ टाइप किया है और आपने कुछ से mistake कर दिया है जैसे कि मैंने इदर कुछ टाइप किया है और इदर से में यह वर्ड हटाना है तो ए हटाना है समल लो इदर से देखिए कि कर सकते हैं तो यह कुछ जिस्टर से जिनका यूज करके भी आप अपनी typing skill को काफी है तक बढ़ा सकते हैं और इसके साथ यह दोस्तों आप इसमें कुछ sortcut add कर सकते हैं अब जैसे कि मैंने देखिए एदर एक sortcut add किया हुआ हुआ है जैसे मैं तीन M लिखता हूं तो इदर देखें मेरे को मेरा email id सामने दिख जाता है तो इस तरीके से कुछ shortcuts आप add कर सकते हैं जिससे कि होगा क्या कि जो भी चीज आप टाइट करने जा रहें आपको directly shortcut दिख जाएगा सामने आप उसको प्रेस कर देंगे तो इस तरीके से कुछ आप shortcut कर सकते हैं आप shortcut कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ इदर से चले जाएए सेटिंग में फिर इदर आप चले जाएए देखे डिक्सेनरी में जाएंगे तो इस पर प्लस वाली बटन पर इदर क्लिक कर जी फिर इसके बाद इदर अपना जो भी आप जिस भी वर्ड shortcut बनाना चाहते हैं वह वर्ड इदर टाइप कर दीजिए जैसे कि मैं इदर टाइप कर देता हूँ हाउ आर यू ओके यह हमको यह सेंटेंस से लगबग हर बार मतलब जब भी कभी कोई हमको नया मेसेज करते हैं मुझे को भेजते ही हाउ और यू तो इसका मैंने shortcut लिक दिय डाइप करूंगा सामने shortcut आ गया तो इससे मुझे पूरा typing करने की जुरुद में पढ़ रहा है और सामनी मेरे shortcut आ जा रहा है जिससे कि आपकी typing की speed काफी हिस तक बढ़ जाएगी तो देखा दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपनी typing skill को काफी बढ़ा सकते हैं और काफी fastly type कर सकते हैं कुछ ऐसे जुगार करके आप काफी अच्छी तरीके से fastly type कर सकते हैं तो दोस्तों उमीर है आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इसको like कर दीजिए share कर दीजिए अपने दोस्तों लोगों सक और अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम आपके लिए रोजाना ऐसे नहीं टिप्स लाते हैं जो आपके लिए बहुत ही important होती है बहुत ही मददका होती है तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले और पर इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक लिए आप अपना ख्याल रखिए गुड़ एंडेक केर